कि नमस्कार दोस्तों मैं सब्सक्राइब करता हूं किसे हैं आप उमीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे हम बात करने वाले हैं 15 से 21 के मद्ध यानि 15 जून के मद्ध आपका महीना कैसे बितेगा आने वाले साथ दिन कैसे बितेगे यह जानकारी चंद राश्य नाम राश्य पर आधारित होगी देखिए इसमें हम पूरे सप्ता की बात करेंगे संचे की बताएंगे एक एक दिन गाल बताएंगे इसके साथ सब्सक्राइब आपका बाग्यों करतेश्य पर्टिश्र बताएंगे कि आपका आने वाला सब्सक्राइब करेंगे अलग-अलग वीडियों के लिए आपका जनम दिन है आपकी शादी की साल गिरा है इस सब्सक्राइब आपको बहुत बारक और शुब कामना है शुरुबात करें उससे पहले मैं आपसे जल्दी से बात करना चाहूंगा यह एलवन खुंसब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तरक्की पाई जासकती है शरवयों की शराफ चूट स ककती है जूए जवारी है जो बुरी आदों से लोग परशाने चोड़ सकती है या उनमें कम लेकर आएगा आप इसको पहने सो राजा महराजा पहनते थे अपने शटरू से बचने के लिए दिमांग को थेज करने के लिए रहनी do कोई भी पहन सकते हैं आपको लिखना है और चाहते हैं तो प्राप्त कर सकते हैं जीवन में सुख चाहते हैं तो अब हम बात करते हैं आपकी राशी की और आप चैनल को सब्सक्राइब करने बैल आइकन के बुन को दबाते हैं और कमेंट बॉक्स पे जैश्री राम अभी लिग दें ताकि बद्वान राम भी रिपा बनी रहे हम सब पर आइए आपके जाशी मेश राशी सब्ता की आरब में आपकी समाजी प्रटिष्ठा में व्रद्धी और भागी का स्वयोथ आपकोने के प्रबल संकेत प्राप्त हो रहे हैं, आपके दोरा की गई बातों और आपके दोरा की गई चीजों का समाज में प्रभाव पढ़ेगा, समाज के लोग आपकी बातों का अनुसरान करेंगे, आपकी शिक्षा, आपकी नौकरी अच्छी चलेगी, आप अच्छा परदर्शन करेंगे, पेशिवर जुन्ही में आप आगे बढ़ेंगे, मान सम्मान से जुड़ी हैं को अच्छी खबर मिन सकती है, आपको सब्ता के शिरेज भाग में आमदोनी के नए रास्ते खुलते ह को दिखाएं पड़ेंगे, आपके लिए फाइदे मन वक्त होगा, अब बात करते हैं, एक लिक कारीख की, पंदरा जून से शुरुआत करते हैं, तो यह दिन आपके लिए शुब रहेगा, आप मीज सरी धन कमाईगा, आपका भाग की का जिनतर साथ प्राप्त होगा, आप जीवन साथी से रिष्टे विगार सकते हैं, इसलिए प्राप्त से बाते करिएगा, संतान की वोड़े शुब रहेगा, जैकि मानसिक परशानिया बनी रहेगी, आप बात करते हैं, आप किसी धार्मी कतिमिती पे भाग लेंगे, बच्चों का साथ और स्वयोग आपको प्र दिन होगा, आपकी पढ़ाई लिखाई संतोर जनक होगी, आप अपने प्रेम संबंध के लिए वक्त निकाल पाएंगे, प्रेम संबंध में वक्त बहुत अच्छा बितेगा, आज का दिन प्रेम संबंध में भी स्वभाग दायक है, पती पत्नी के बीच में लगाओ रहेगा, परिवार के बड़ों का अशिरुवात मिलेगा, किसी अच्छे दोस्ते मुलाकात या किसी जिसको आप चाहते हैं, उनसे बातचीत का सिदस्वार शुरूर पो सकता है, अब हम बात करेंगे 17 जून की आपकी कारिस्तदी में सुधार होगा, आपको आपको चित्ता होगे, आपको जीवन साथी के नाव पर संपत्ती प्राप्त हो सकती है, आप अपने कारियों में वैस्त रहेंगे, रोमैंटिक बूल परहेंगे, जीवन साथी के संग अच्छा वक्त बिताएंगे, 18 जून की बात करें तो आज सप्ता का सरुषेज दिन है, निश्चे दू सब्सक्राइब के लिए अच्छा दिन है, आप अपने दोस्त त्यारों के साथ, या अपने सहपाथियों के साथ, ग्रूप स्टडी करके पढ़ही लिखाई को आगः बढ़ा सकते हैं, माता पिता भी आपकी पढ़ही लिखाई में आपका सहयोग कर सकते हैं, कोई घर खριदने की authता मना रहे हैं, इसे इसका इत कर दिजिए आप बात कर एंगे 20 जून की आज करें निवेश करने के लिए विशेश हुग है मुश्किल घरी में आज रखिया हूँ निवेश आपके काम आएगा आपकी वानी बदूर बदी रहेगी लोग आपके घरा सकते हैं धन कमाने की अब परत्याशित संभावनाय बद भी है आप एक दूसरे का स्वागत करिएगा आप इसरे जो महमान आते हैं जो काम आपके बनते हैं कामों को हाथी खुशी से स्विकार करिएगा तभी आपको सफलता मिलेगी लेकि बहुत ज़्यादा फालतों की मिनत करने से बचिएगा वरना स्वास्त में अनुकूलता दिखाई पर रही है बात करेंगे 21 जून की आपका वैय आपकी आयस यदिक होगा आपके व्यर्थ के धन घर से आपको बचना होगा वरना आथिक संकटों का सामना करना पर सकता है चोटे भाई बैन आपको लुक्तान परचाने की चेश्था कर सकते हैं जीवन साथी से आपके संबंदों में करवाट आ सकती है स्वयम पर नियंदर रखिएगा और व्यर्थ के वाल विवास से बचिएगा वरना घर का वाता वरना पर भावित रहेगा आज का दिन स्वास्ति पर खर्चा हो सकता है धन निवेश करने के बारे में या किसी को पैसा उधार देने के बारे में मस तोचिएगा वरना नुक्सान हो सकता है दिया हुआ पैसा वापस नहीं मिलेगा पालतू के धन खर्च से बचने की कोशिश करिएगा जितना हो सके धन को सही जगे पर इंवेस्ट करने की कोशिश करें ताकि व्यर्थ के खर्चे ना होगी आपके बच्चे पढ़ाय लिखाई में अच्छा करेंगे बच्चों का साथ बिलेगा परिवार में सम्मान बना रहेगा ये थे आपके साथ दिन जो आपको क्या परणाम दे रहे थे उसके बारे में मैंने आपको संपूर जानकारी दी अब उपाई क्या करना है सबसे पहला पाई यह है कि आप लोग में साशी के तो आपको मा शवस्ती के आरादना करनी है हर्माग जी के मंदिर ज now and जी को लाल रंग कर रदो कपड़ा होता है मझोचा ऑलते हैं तोब भी जो गले में डाला जाता है वो हर्मान जी की गले में डालिए और हर्मान जी से नमशकार करिए आशिवार देजिए हर्मान चरीसा वहीं मंदिर में खड़े होकर पढ़िए जो भी सब्धा में मंगल या शनिवार आते हैं आपको कल्यान होता चला जाएगा आपको पीशे मुरकर देखने के आशिवार न हैं अगर हम बात करें इस सब्धा में आपको कित्रा लाब हो रहा है तो आप देखिए आपको करीकरी 69% शुब लाब हो रहा है और 9 नमबर ही आपके लिए लगी रहेगा और हलका गुलाबी कदर आपके लिए बहुत शुब परजाम लेकर आपकता है आप इस सब्धा में अगर आप शादी शुदा है तो अपनी पत्नी को चांदी का कोई आइटम जिफ्ट जलू करिएगा जो भी उनको चाहिए हो उस तरीकी की चीज़ आप आइटम जिफ्ट करके पत्नी का प्यार और सहयोग और किस्मक को बलंद बना पाएंगे इसना कर लिएगा यह सब तहा स्टोर के बच्पाएंगे परिशानियों से बच्पाएंगे हर परिशानी का अर्थ छुपा हुआ है इस स्टोर के अंदर चाहे हो मांतिक हो शारीरिक हो पैसों की हो या कहीं की भी हो हर्यों नमस्कार